आज का ये वीडियो एक ऐसे व्यक्ति के बारे में है जिन्हें पैसों की बहुत ही ज्यादा आवश्यकता थी, जरूरत थी। उन्होंने बैंक में Personal loan के लिए अप्लाई भी किया था, लेकिन बैंक ने एनी how उनका Personal loan का एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया और बैंक से उन्हें Personal loan नहीं मिला। उसके बाद वो जितने भी लोन देने वाले ऐप थे उन्हें, उन्होंने वहां से भी ट्राई किया, वहां से भी उनको लोन नहीं मिला। उसके बाद फेसबुक पे उन्हें एक एडवर्टीजमेंट दिखा जहां पे लिखा हुआ था 5% के इंटरेस्ट पे लोन मिलेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि उन्हें पैसे की बहुत ही ज्यादा, ज्यादा जरूरत थी। उस एप्लीकेशन को उन्होंने देखा, वहां पे गए, एडवर्टीजमेंट पे क्लिक किया और उन्होंने वहां पे लोन के लिए अप्लाई किया। अप्लाई करने के बाद उनके पास एक ऑफर लेटर आया। ये ऑफर लेटर पहले आप देख लीजिए, ये देखिए एक ऑफर लेटर, ये इंडिया बुल्स धनी के नाम से ऑफर लेटर उनके पास आया है। और मुझे विश्वास है कि ये इंडिया बुल्स धनी का जो ऐप है, उस ऐप से, उस ऐप के नाम से इनके साथ में फ्रॉड की गई है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है इंडिया बुल्स धनी, ये इंडिया बुल्स धनी का नाम लेकर के इनके साथ फ्रॉड किया गया है। सबसे पहले राइट हैंड साइड में इनको देखिए, ऊपर लिखा हुआ है ब्रांच मैनेजर का नंबर, इंडिया बुल्स धनी, और यहां पे देखिए आपको लिखा हुआ है greeting from, greetings from Indiabulls Dhani, thank you for choosing Indiabulls customer finance limited as your ultra mini Dhani loan partner. We are pleased to inform you that you have that your loan has been dis-, disbursed and your loan account number is this. Your total loan amount is rupees 2 lakhs. मतलब कि आपने इस ध-, इस लोन के लिए अप्लाई किया और हमें आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि आपको 2 लाख रुपए का लोन सैंक्शन हम लोग कर रहे हैं और आपका इंस्टॉलमेंट जो होगा वो देख रहे हैं, जैसे आप यहाँ पे लिखा हुआ 3,221 रुपये का होगा and rate of interest 5%, payment mode will be 10 to 20 और आपका जो लोन है उसका Interest Rate होगा 5% और 10 से 20 तारीख के बीच में एवरी मंथ आपको ईएमआई देना पड़ेगा और ईएमआई का जो अमाउंट होगा वो 3,221 रुपए का। उसके बाद नीचे देखिए लिखा हुआ है pre EMI charge, pre EMI charge 3,221 रुपए, Processing Fee 1500 और स्टाम्प ड्यूटी चार्ज एक सौ पचास रुपये, टोटल Processing Fee सोलह सौ पचास रुपये। अब इनको बताया गया कि आपको अगर ये लोन चाहिए तो आपको Processing Fee सोलह सौ पचास रुपये देने पड़ेंगे। आप यहाँ पे देखिए नीचे में यहाँ पे बहुत सारे धनी फिनांस के गूगल पे, फोन पे और पेटीएम का नंबर भी दिया हुआ है, जहां पे उनको बताया गया कि आप यहाँ पे पैसे भेज दें। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पे the pay at this amount account. इस अकाउंट नंबर भी दिया हुआ है, कहाँ का अकाउंट नंबर है, आईएफएससी कोड के साथ में बैंक ऑफ महाराष्ट्र भी लिखा हुआ है और सभी चीजें की सभी चीजों की जानकारी इस ऑफर लेटर में उनको दी गई है और उनको बताया गया है कि आपको दो लाख का लोन मिलेगा और आपका इंटरेस्ट, रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंट होगा। दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं कि ये, ये जो व्यक्ति है जिन्हें ये ऑफर लेटर दिया गया, वो कोई ऐसे व्यक्ति नहीं है जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता। ये एक बहुत अच्छे कंपनी में काम करते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि इन्हें बहुत ही ज्यादा पैसों की जरूरत थी, इसके लिए इन्हें किसी भी तरह से पैसे चाहिए थे। पांच परसेंट इंटरेस्ट पे लोन नहीं मिलता और अगर Personal loan आप बैंक से लेते भी हैं तो बैंक आपसे पहले Processing Fee या कोई भी पैसे नहीं लेती है। अगर bank loan सैंक्शन करती भी है तो लोन सैंक्शन करने के बाद वो Processing Fee डिडक्ट करके आपको लोन का पैसा सैंक्शन कर देती है, आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देती है। आप जिस बैंक का चेकबुक देते हैं, चेकबुक का एक पत्ता देते हैं, लीफ देते हैं, उसमें कैंसिल चेक देते हैं, उस अकाउंट में आपका लोन का अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाता है बैंकों के द्वारा, अगर आप बैंक से लोन लेते हैं तो। और पांच परसेंट के Interest Rate पे नहीं मिलता है। और इस ऑफर लेटर में भी लिखा हुआ है छह साल के लिए, सेवेंटी टू मंथ्स। तो Personal loan bank यूजुअली पांच साल के लिए ही देती है, छह साल के लिए नहीं देती है। जब ये ऑफर लेटर पढ़े और ये बोले कि भाई पैसे तो मेरे को देने हैं, तब उन्होंने उस व्यक्ति को फोन किया कि मैं पैसे कैसे भेजूं, ना मैं आपको जानता हूं ना पहचानता हूं, मैं आपको कैसे विश्वास करूं कि आप जेन्युइन हैं। फिर ये देखिए आई कार्ड, जिस व्यक्ति ने, जिस जो व्यक्ति इनको फ्रॉड बना रहा था वह व्यक्ति इनको एक आई कार्ड ही भेजता है। जैसा आपको आई कार्ड दिख रहा है यहाँ पे, ये देखिए एसबीआई के नाम से आई कार्ड, ये सही, ये सही फ्रॉड, ये बैंक का नाम यूज करके उन व्यक्ति को फ्रॉड बना रहे हैं, मूर्ख बना रहे हैं और व्यक्ति मूर्ख बन भी जाता है। ये आई कार्ड भेजते हैं और आई कार्ड भेजने के बाद इनको बोलते हैं कि मेरा नाम ये है जो आई कार्ड पे लिखा हुआ है और मैं यही व्यक्ति हूं, अगर आपको लगता है कि मैं फ्रॉड हूं तो आप इस बैंक में जाइए और आई कार्ड को दिखाइए।
अब जिस व्यक्ति को पैसे की दरकार है, जिसे लोन चाहिए, वो बैंक में नहीं जाता है, वो आई कार्ड देखता है और आई कार्ड देखने के बाद उसको बोला जाता है सोलह सौ पचास रुपये पहले आप भेजिए Processing Fee के लिए। फिर वो व्यक्ति आई कार्ड देखने के बाद सोलह सौ पचास रुपये उनके गूगल पे अकाउंट पे या फोन पे अकाउंट पे भेज देता है। उसका भी रिसीट आप देखिए, ये देखिए सोलह सौ पचास रुपये भेजा गया है। जब ये व्यक्ति सोलह सौ पचास रुपये भेज देते हैं तो भेजने के बाद इनको फिर बोला जाता है, एक मैसेज आता है कि सोलह सौ पचास रुपये के बाद एक अमाउंट आपको और भेजनी है, जो अमाउंट है सात हजार दो सौ पचास रुपये पचास पैसे, और ये अमाउंट आप भेजेंगे उसके बाद ही हम आपके, आपका जो लोन का अमाउंट है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे। अब ये सोचे सोलह सौ पचास रुपये तो मैंने भेज दिया, अब सात हजार दो सौ पचास रुपये पचास पैसा भेजने के लिए बोला जा रहा है। इन्होंने कुछ नहीं सोचा, ना किसी को बताया, ना मुझे बताया, ना किसी को बताया, और ना अपने रिलेटिव्स को, अपने जानने पहचानने वालों से बिना डिस्कस किए हुए ये फिर से सात हजार दो सौ पचास रुपये पचास पैसा भेज देते हैं। ये देखिए स्क्रीनशॉट, सात हजार दो सौ पचास रुपये पचास पैसे आपको दिख रहे होंगे आपके स्क्रीन पे, ये भेज देते हैं। जब ये सात हजार दो सौ पचास रुपये पचास पैसा भेज देते हैं तो वो पैसे मिलने के बाद कुछ समय बाद इनके पास एक और एसएमएस आता है, एक और एसएमएस आता है और उस एसएमएस में लिखा हुआ रहता है कि आपका जो अमाउंट है, जैसे कि मैंने आपको ऑफर लेटर दिखाया था वहां पे लिखा हुआ है दो लाख रुपए, और जब अंतिम में, अंत में जब इनके पास एक एसएमएस आता है वहां पे लिखा हुआ आता है कि आपका जो अमाउंट है लोन का दो लाख अठारह हजार तीन सौ पचास रुपए, वो आपके अकाउंट में जमा नहीं हो पा रहे हैं, होल्ड पे। पहले ये एसएमएस देखिए क्या लिखा हुआ है इस पे। इस एसएमएस पे लिखा हुआ है your account number this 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 is deposited by rupees two lakhs eighteen thousand three hundred fifty rupees fifty paise on blah blah date is hold. इतना पैसा जो है वो डिपॉजिट कर दिया गया है, लेकिन वो अमाउंट होल्ड पे है। देखिए फिर नीचे क्या लिखा है, pay returnable charges nine thousand six hundred fifty six, nine thousand six hundred fifty पैसे। एनओसी चार्जेस डिपार्टमेंट, अब जब ये दो बार पैसे भेज दिए तो इन, तब इनको बताया जा रहा है कि आपका दो लाख अठारह हजार रुपया जो है आपको देना है, वो आपके अकाउंट में तभी जमा हो रहा है, वो होल्ड पे है, आपको देना पड़ेगा नौ हजार छह सौ रुपये जो एनओसी चार्जेस है, जो Dhani loan private limited RBI guidelines की तरफ से और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नीचे में लिखा हुआ reserve bank of, bank of India आप देख सकते हैं। आप यहां पे देखिए लिखा हुआ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। जब इनके पास ये एसएमएस आता है तब ये सोचते हैं कि दो बार पैसे तो मैंने भेज दिए। अब इनको लगता है कि शायद इनके साथ फ्रॉड हो रहा है। दो बार पैसे भेजने के बाद फिर ये पैसे नहीं भेजते और उसके बाद मुझसे कंसल्ट करते हैं, मुझसे बताते हैं। मैंने इमीडिएट इनको जो करना था उनको बताया और उनसे सारे स्क्रीनशॉट मैंने मंगवाए और ये आप लोगों को मैं जो स्क्रीनशॉट दिखाया ये सब उनसे मैंने मंगवाए हैं। मंगवाने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूं। दोस्तों, पैसे की जरूरत होती है, सभी इंसान को कभी ना कभी पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, जहां पे व्यक्ति चाहते हैं जहां से भी कम से कम इंटरेस्ट पे उन्हें पैसे मिले। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 5% पे लोन मिलेगा। और अगर कोई भी बोलता है, कोई भी ऐप कहीं से भी आपको कहीं से भी दिखता है कि 5% पे आपको इंटरेस्ट Personal loan मिल रहा है, तो वो फ्रॉड है। और लोन देने वाले बैंक या लोन देने वाली कंपनियां आपसे पहले कोई चार्जेस नहीं लेती हैं। अगर कोई बैंक बोलती है कि मैं पहले आप चार्जेस दीजिए, आप पहले ही चार्जेस दे दीजिए, जो चार्जेस लगते हैं, Processing Fee लगते हैं, पहले दे दीजिए, वो फ्रॉड है। और जिस मैंने बताया जिस व्यक्ति के साथ हुआ है वो अच्छे कंपनी में काम करते हैं, उन्हें अच्छी सैलरी भी मिलती है, इतने जानकार हैं, लेकिन होने के बावजूद भी उनके साथ ठगी हुई। आपने देखा पहले उन्होंने 1650 रुपये भेजा, फिर उन्होंने 7200 कुछ रुपए भेजे। तो दोस्तों, मेरा काम है आप लोगों को सतर्क करना, आप लोग सतर्क रहिए। और इस तरह के ऐप से जितने भी छोटे-छोटे लोन देने वाले ऐप हैं, खास करके इंस्टाग्राम और फेसबुक पर बहुत सारे एडवर्टीजमेंट आते हैं कि आपको सस्ते दाम पे ये चीजें मिल रही है, लोन ही नहीं, सस्ते दाम पे ये चीजें मिल रही है। वही चीज अगर मार्केट से खरीदने जाइएगा तो 2000 रुपये मिलता है और फेसबुक में एडवर्टीजमेंट दिखाता है कि आपको 200 रुपये मिलते हैं। और जब वो हम लोग सामान मंगाते हैं तो वो सामान ही नहीं आता, या तो बहुत ही खराब क्वालिटी का सामान आता है, पैसे लेते हैं, कभी-कभी तो पैसे लेने के बाद सामान भेजते ही नहीं। आप कहां पे कंप्लेन करेंगे, कहां कंप्लेन करेंगे इसके लिए?
तो जानकार बनने की जरूरत है। फेसबुक और इंस्टाग्राम पे बहुत सारे एडवर्टीजमेंट, सभी मैं नहीं बोलता हूं, लेकिन बहुत सारे एडवर्टीजमेंट आते हैं जो फ्रॉड रहते हैं, फेक रहते हैं, तो इसमें ना पड़े। और जैसे कि मैंने आपको वीडियो में सब कुछ दिखाया प्रूफ के साथ में कि ऑफर लेटर से लेकर के पैसे भेजने तक, तो ये चीजें किसी के साथ भी हो सकती है। अगर आपको लोन की जरूरत है, बैंक में जाए, बैंक से नहीं मिलता है तो अपने रिलेटिव से लेकर के करें। लेकिन अगर इस तरह का ऑफर दिखता है आपको और फिर भी सोचते हैं कि मैं लूं, तो लेने से पहले कुछ व्यक्ति से अपने फ्रेंड सर्कल में डिस्कस करें कि ऐसा दिख रहा है, ये क्या ठीक है या गलत है, उसके बाद ही आप इस पे अमल करें। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा और इसी तरह के वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरह का जो भी मैं वीडियो बनाऊं वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप लोग को इस इन सभी फ्रॉड के चीजों के बारे में जानकारी हो सके। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।